दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे परिवार LEARNING DAY पे। दोस्तों आपके साथ मैं आपका दोस्त Saurabh ojha जुड़ा हूं और आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही काम की इन्फॉर्मेशन है। आप यूपी में कहीं से भी अगर आप स्टडी कर रहे हैं, आप टेंथ ट्वेल्थ के बाद किसी भी आप, अ, सेक्टर में हैं, किसी भी सेक्टर से आप एजुकेशन कर रहे हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। खास करके हमारे इस चैनल पे स्पेशली polytechnic के बच्चे हैं, तो polytechnic के first semester, third semester, fifth semester के बच्चों ध्यान से सुन लो कि आपके स्कॉलरशिप का फॉर्म आ गया है। जी हाँ दोस्तों, आपके स्कॉलरशिप का फॉर्म आ गया है। ये बहुत बड़ी अपडेट, बहुत गुड न्यूज़ मैं आपको आप एक तरह से कह सकते हैं आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। दूसरी जो चीज़ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कब तक ये फॉर्म भरा जाएगा, आप कब तक इस फॉर्म को भरेंगे तब आपके लिए सही रहेगा, आपके स्कॉलरशिप आने का चांसेज मैक्सिमम चांस रहेगा। अगर आप उससे आगे जाते हैं, अगर आप उससे लेट करते हैं तो आप स्कॉलरशिप का जो एक क्राइटेरिया होता है उस क्राइटेरिया से बाहर हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में ऐसी बहुत ही अच्छी हम खास इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं, बिल्कुल सटीक हम आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सीधे-सीधे स्कॉलरशिप की लिंक मिल जाएगी, आप उस लिंक के थ्रू अपना स्कॉलरशिप फॉर्म कंप्लीट कर सकते हैं और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में ही टेलीग्राम की लिंक भी मिल जाएगी, जहां से आप हमारे साथ टेलीग्राम, Instagram पर जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली हर एक अपडेट और हर एक इन्फॉर्मेशन polytechnic की ज़बरदस्त क्लासें आपको टाइम टाइम पर मिलती रहें। तो दोस्तों मैंने क्या किया है, मैंने सरकारी रिजल्ट ओपन कर लिया है। ये सभी ये चीज़ें तो आपको पता होंगी कि कोई भी जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आती है वो सरकारी रिजल्ट पर आती है। आपको क्या करना है, सरकारी रिजल्ट ओपन कर लेना है और नीचे स्क्रॉल करते हुए चले जाना है। जब नीचे आप स्क्रॉल करते हुए जाओगे तो आप तीन, आपको तीन चार सेगमेंट मिलेगा, जैसे आंसर की, syllabus, एडमिशन, सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन, और इसी में आपको एक और ऑप्शन मिलेगा जो आपको इंपॉर्टेंट नाम से दिखेगा। इस पे मैं मार्क कर रहा हूं, ये बिल्कुल नीचे की तरफ आपको मिलेगा। आप स्क्रॉल करते हुए नीचे चले जाना, इंपॉर्टेंट नाम का आपको एक पूरा का पूरा सेक्शन मिलेगा और इसी सेक्शन में जो सबसे पहला आपको मिलने वाला है वो UP Scholarship online form 2023 बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से आपको दिखने वाला है और आप इसी को, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। आप इस पे जैसे ही क्लिक करोगे आप सीधे-सीधे इसके अगले पेज पर पहुंच जाओगे, जहां पर आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई गई हैं कि जो स्कॉलरशिप की, अ, आपका दसमोत्तर स्कॉलरशिप है ये 2023-24 के लिए है। अच्छा, 2023 लिखा है तो कुछ बच्चे समझेंगे कि ये ओवर हो गई है डेट। फिर आगे जब आप इसको ओपन करेंगे तो उसमें आपको डेट मिल जाएगी कि ये कब के लिए है, 2023-24 के बच्चों के लिए है। अगर आप कहीं से भी क्या कर रहे हैं, आप क्लास इलेवंथ में हैं, Class 10th में हैं, ट्वेल्थ कर रहे हैं, डिग्री कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, कोई भी आप सर्टिफिकेट कोर्स कर रहे हैं, तब आप इस स्कॉलरशिप फॉर्म को, दसमोत्तर फॉर्म को आप भर सकते हैं। अब आगे जो काम की चीज़ आती है कि भाई ये इसकी लास्ट डेट कब है। अच्छा, जो polytechnic वाले बच्चे हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको डिप्लोमा, polytechnic डिप्लोमा एक अलग से ही आपको दिखाई पड़ जाएगा कि हाँ भाई इसमें डिप्लोमा वाले बच्चे भी भर सकते हैं फॉर्म। तो देर मत करना दोस्तों, आज मैं आपको ये वीडियो अवेलेबल करवा रहा हूँ, कल तक आपको ये फॉर्म कंप्लीट कर लेना है। क्यों, इसके बारे में भी बहुत बड़ा रीज़न है, मैं आपको आगे रीज़न बताने वाला हूँ। दोस्तों अभी इसके लास्ट डेट के बारे में कोई शेड्यूल नहीं आया है। फिर से ध्यान से सुन लो दोस्तों, लास्ट डेट के बारे में कोई शेड्यूल अभी नहीं आया है। मतलब सीधे सीधे आप कह सकते हैं कि लगभग लगभग आपको वन मंथ का टाइम दिया जा रहा है अभी स्कॉलरशिप फॉर्म भरने का। इसमें आप देखेंगे जो एप्लीकेशन बिगिन है ये स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन का अभी नहीं आया है। और इसके साथ ही साथ आप यहाँ पर देखोगे तो एप्लीकेशन फीस एक भी रुपए आपकी नहीं लगने वाली है। अब इसके बाद आपका एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, आप उत्तर प्रदेश के कहीं से भी, आप उत्तर प्रदेश में कहीं से भी पढ़ रहे हैं, किसी भी स्कूल से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, और आप किसी भी इंस्टीट्यूशन से पढ़ रहे हैं, बस आप उत्तर प्रदेश में पढ़ रहे हो, आप पोस्ट मैट्रिक इलेवंथ में हो, पोस्ट मैट्रिक ट्वेल्थ में हो आप, और दसमोत्तर आप स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हो। तो जो डिप्लोमा वाले बच्चे हैं वो किसके लिए एलिजिबल होंगे, दसमोत्तर स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होंगे। अब सर्टिफिकेट क्या-क्या लगने वाला है इसके बारे में हम अलग से आपको वीडियो अवेलेबल करवाएंगे, उसमें हम आपको पूरा का पूरा बताने वाले हैं वन बाय वन कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट आपको आप ज़रूरी है स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने के लिए और कैसे कैसे इसका वन बाय वन स्टेप क्या होने वाला है। तो उसके लिए आपको अगले वीडियो का इंतजार करना पड़ेगा। फिर आगे नीचे आप दोस्तों इसमें जाएंगे तो आपको रेनुअल के बारे में भी इंफॉर्मेशन दी गई है। रेनुअल उन बच्चों का होगा जो थर्ड या फिफ्थ सेमेस्टर में है polytechnic में, या जो बच्चे Class 12th में हैं उनका रेनुअल होगा। जो बच्चे 1st Semester में हैं उनका फ्रेश होगा, वो फिर से रजिस्ट्रेशन करके स्टार्ट करेंगे। आप नीचे दोस्तों स्क्रॉल, स्क्रॉल करते हुए इसको चले जाएंगे तब आपको सम यूजफुल इंपॉर्टेंट लिंक, लिंक मिलेगा और यहीं पर अप्लाई ऑनलाइन आपको मिलेगा। आपको यहीं पर क्लिक हेयर कर देना है और इसी पर क्लिक करते ही आपको एक नया पेज ओपन हो जाएगा और उस नए पेज पर आपको अपने आप को रजिस्टर कर देना है। फिर मान लीजिए आपने रजिस्टर्ड कर दिया, फिर आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए आपको फ्रेश कैंडिडेट वाले, अ, ऑप्शन पे जाना है। जैसे इंटरमीडिएट में हो तो इंटरमीडिएट, और जैसे अगर आप डिप्लोमा कर रहे हो, polytechnic कर रहे हो तो आपको अदर देन इंटरमीडिएट पर क्लिक करना है। तब आप अंदर चले जाओगे, वहां पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड डालोगे, फिर आपके सामने जो फॉर्म आपने फिल किया है वो ओपन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप रिन्यूअल कर रहे हैं तो रिन्यूअल में भी अगर आप डिप्लोमा वाले हैं तो अदर देन इंटरमीडिएट पे ही आपको क्लिक करना है। एक और महत्वपूर्ण चीज़, इसमें दो प्रकार की फीस भरी जाती है, उस फीस के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट वीडियो हमारा इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में होने वाला है कि फीस आपको कितनी फिल करनी है और आपके लास्ट डेट क्या होने वाली है। डॉक्यूमेंट लास्ट डेट के बारे में तो हमने बता दिया, डॉक्यूमेंट आपको क्या-क्या लगेगा और बहुत सारी जो महत्वपूर्ण चीज़ें अभी इस वीडियो में बची हुई हैं हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे। फिलहाल इस वीडियो को अभी बनाने का हमारा केवल और केवल मोटिव यही था कि बच्चे सतर्क हो जाएं, तैयार हो जाएं कि आपके स्कॉलरशिप का फॉर्म 2023-24 में जो स्कॉलरशिप फिल होनी है उसका फॉर्म आ गया है। अब आप वन बाय वन डॉक्यूमेंट तैयार करना स्टार्ट कर दें और अगले मैं आपको डेडलाइन दे रहा दोस्तों 10 दिन के अंदर आप स्कॉलरशिप भर देना। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि 10 दिन के अंदर आपको स्कॉलरशिप भर देना है? मैं ऐसा दोस्तों इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि एक डेट लगा दी जाती है कि इस डेट के पहले जिन बच्चों ने फॉर्म भरा है उनकी स्कॉलरशिप पहले आएगी, उस डेट के बाद जो जिन बच्चों ने फॉर्म भरा है उनकी स्कॉलरशिप बाद में आएगी। मान लीजिए डेट आ गई 30 दिसंबर, तो 30 दिसंबर के पहले जिन बच्चों ने फॉर्म भरा है पता लगा कि उनकी स्कॉलरशिप 26 जनवरी तक आ गई, तब आप थोड़े से लापरवाही के कारण आपकी स्कॉलरशिप लेट आ सकती है या फिर हो सकता है कि आपको स्कॉलरशिप ना भी मिले। तब आपको क्या करना है, बिल्कुल भी डिले नहीं करना है, आज उठ जाना है और आज ही आपको पूरा अपना डॉक्यूमेंट कंप्लीट कर लेना है। डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा इसके बारे में हम आपको वीडियो दे देंगे आपको, और हमारा टारगेट है कि अगले 10 दिनों के अंदर दोस्तों आपको स्कॉलरशिप का फॉर्म भर देना है और फॉर्म भरने के बाद आपको फिर से इस वीडियो के नीचे आना है और इस वीडियो के नीचे thank you learning day family लिखना है और बताना है। क्यों? क्योंकि LEARNING DAY ही फैमिली है जो आपके लिए निष्पक्ष रूप से बहुत सटीक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले सबसे तेज प्रोवाइड कराती है। दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को ला इस वीडियो को एंड करते करते कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों को शेयर जरूर करें, Instagram टेलीग्राम पर हमसे जरूर जुड़ें। इस वीडियो को अपने दोस्तों को भेजें। डेली शाम को 9 बजे और डेली शाम को 7 बजे polytechnic 1st Semester की और डेली शाम को 6 बजे एंट्रेंस एग्जाम की जबरदस्त क्लास के लिए, जबरदस्त वीडियो के लिए आप तैयार रहिए। LEARNING DAY पर हर एक कोर्स, हर एक syllabus, हर एक चीज़ बिल्कुल फ्री आपको अवेलेबल करवाई जाती है। उसी सीरीज में LEARNING DAY परिवार आपके लिए सदियों तत्पर था, तत्पर है, तत्पर रहेगा। हम आप एक परिवार की तरह हैं और परिवार की तरह हम आप मिलकर के बहुत अच्छे तरीके से इस बार फिर से धमाका करने वाले हैं और सभी बच्चों की 100% स्कॉलरशिप हम आ, मिल करके लेंगे और उसका सबसे बड़ा कारण यह होगा कि हम आप एक्टिव वे में सबसे पहले फॉर्म भरने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार, जय हिंद, take care, thank you, love you प्यारे दोस्तों, थैंक यू।